नमस्कार दोस्तों, स्वागे थे अब सभी का हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि नारियल पानी के क्या-क्या नुक्सान हो सकते हैं नारियल में एंटी आक्सिडेंट, अमीनो एसिड, अंजाइन, बी कॉंपलेक्स, विटामिन, विटामिन सी, जैसे कई तद तो पाय जाते हैं यह लो कैलोरी ड्रिंक के नाम से भी जाना जाता है ज़्यादतर लोग नारियल पानी पीने के फायदों के बारे में जानते हैं साइधी लोगों को पता हो कि अगर नारियल पानी का ज़्यादा सेवन किया जाए तो सरीर को नुक्सान पहुंच सकता है या सरीर में होने वाली कई बिमारियों का करण भी बन सकता है इसी बीच हम आपको आज नारियल पानी पीने के नुक्सान बताने जा रहे हैं इसके साथ ही हम आपको बताएंगे कि नारियल पानी कब और कितना पीना चाहिए दिन भर में एक नारियल पानी ही पीएं कभी भी नारियल खाली पेट ना पीएं पायकेड में मिलने वाले नारियल पानी के बज़ाए फ्रेस नारियल पानी ही पी हैं। भले ही नारियल में कम चीनी होती हैं, लेकिन इसमें कैलोरी और कार्बोहाइडरेट्स बहुत ही ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। जिस वज़े से यह बलड सुगर के लेवल को बढ़ा देता है और इनके मरीजों को नुकसान पहुंचा सकता है। बलड सुगर मरीज अगर इसे डेली पी हैं तो बलड सुगर लेवल बढ़ने का खतरा बहुत बढ़ जाता है। यूरिन प्रबलम भी आपको हो सकती है, नारियल पानी में डायूरेटिक प्रपर्टीज होते हैं, जिस वज़े से अगर नारियल पानी को बार बार पिया जाए, तो बार बार यूरिन आने की प्रबलम हो सकती है, बीबी भी लो होता है, जिस सक्स को बीपी लो की दिक्कत रह उन्हें नारियल पानी नहीं पीना चाहिए, इसके साथ ही सोडियम, पोटैसियम ज्यादा मात्रा में पाये जाते हैं, जिस वज़े से सरीर में इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस होने का खत्रा बढ़ जाता है, एथिलीट के लिए भी या हामफुल होता है, जो लोग वर्काउ के तुरंद बाद नारियल पानी का सेवन नहीं करना चाहिए, ज्यादा देर वर्काउट करने के बाद बौडी डिहाइडरेट हो जाती है, वर्काउट के बाद सक्स को वही ड्रिंक पीने चाहिए, जिसमें सोडियम मात्रा ज्यादा में हो, वही नारियल में सोडियम मात्र कम होती है इस वोजिस वर्क आउट के बाद नारियल पानी नहीं पीना चाहिए